तारीख थी 28 नवंबर, साल था 2000, जब रामविलास पासवान ने लोजपा यानी लोक जनशक्ति पार्टी की नींव रखी थी। ये महीना नवंबर का चल रहा है और 28 तारीख आने वाला है, तो आप समझिए कि लोजपा इसको लेकर जबरदस्त तैयारी कर रही है। आपके मन में ये सवाल जरूर उठ रहा होगा कि कौन सी लोजपा, वो लोजपा जिसका नेतृत्व chirag paswan कर रहे हैं या वो लोजपा जिसका नेतृत्व pashupati kumar paras कर रहे हैं। देखिए, दोनों सगे संबंधी रामविलास पासवान के हैं। एक तो उनके सगे छोटे भाई pashupati kumar paras हैं, तो एक उनके बेटे हैं chirag paswan. अब इसे लेकर शक्ति प्रदर्शन तक करने की बात कही जा रही है। इस पूरी खबर में आपको हम बताएंगे कि Hajipur में शक्ति प्रदर्शन करने जा रहे हैं pashupati kumar paras. जी हां, 28 November की वो तारीख होगी जब केंद्रीय मंत्री Hajipur के सांसद pashupati kumar paras जो हैं वो Hajipur में एक बड़ा जनसभा करने जा रहे हैं। ये दावा किया जा रहा है उनकी पार्टी की तरफ से कि उस दिन जो भीड़ जुटेगी वो अप्रत्याशित होगी। तो दूसरी तरफ बात करें हम chirag paswan की, तो chirag paswan अपना जो शक्ति प्रदर्शन है उनकी पार्टी की वो Patna में करने जा रहे हैं। Patna में एक भव्य कार्यक्रम होगा, जिस कार्यक्रम का ये उद्देश्य होगा कि 23 सालों की लोजपा हो रही है, साल 2000 से ये 2023 हो जाएगा, तो 23 साल पूरी कर रही है पार्टी। और जहां तक पार्टी की आइडेंटिटी को लेकर बात है तो chirag paswan बार-बार कहते हैं कि पिता की विरासत मुझे मिली है। तो दूसरी तरफ pashupati kumar paras जो है वो भी इस बात को लेकर बार-बार कहते रहते हैं कि भाई की विरासत मुझे मिली है। ये जनता तय करेगी कि विरासत किसे मिली है 2024 के लोकसभा चुनाव में। लेकिन सीट को लेकर जो मामला फंसा हुआ है, Hajipur सीट को लेकर जो मामला फंसा हुआ है, उसी के लिए pashupati kumar paras की पार्टी जो है वो बीजेपी को एक बड़ा संदेश दे सकती है Hajipur से। वहां पर बड़ा भीड़ जुटाकर एक बड़ा आयोजन करके इस बात का सांकेतिक मैसेज दे सकती है बीजेपी को कि pashupati kumar paras की लोकप्रियता जो है उनके संसदीय क्षेत्र Hajipur में कम नहीं है। तो दूसरी तरफ chirag paswan लगातार ये दावे करते रहे हैं कि Hajipur से वो लड़ेंगे, उनकी पार्टी लड़ेगी और बिहार के 6 लोकसभा सीट जो चिरा-, जो लोजपा को मिलती रही है पारंपरिक तौर से ट्रेडिशनली, वो chirag की पार्टी को ही मिलेगा। हालांकि देखिए ये सब भविष्य की बातें हैं, लेकिन 28 November की तारीख बेहद महत्वपूर्ण होने जा रही है क्योंकि उस दिन लोजपा की स्थापना हुई थी और साल 2020 में जब विधानसभा चुनाव हुआ उसके कुछ ही महीने के बाद जब पार्टी टूटती है तो, तो चाचा pashupati kumar paras जो हैं वो 4 सांसद को लेकर, चाहे वैशाली की वीणा देवी हो, खगड़िया के महबूब अली कैसर हो, नवादा के चंदन सिंह हो, ये तमाम लोग और समस्तीपुर के प्रिंस पासवान भी हों, इन तमाम लोगों को लेकर एक अलग पार्टी बनती है जिसका नाम राष्ट्रीय लोक जनशक्ति पार्टी रखा गया, RLJP।
और चिराग उस समय बिल्कुल अकेले पड़ चुके थे, अपने आप, मतलब लोजपा से टूटकर वो अलग हुए थे। तो उन्होंने भी एक पार्टी का निर्माण किया निर्वाचन आयोग में जाकर, जिसका नाम रखा गया लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास। तो रामविलास का नाम chirag paswan की पार्टी के साथ जुड़ा हुआ है। और अब अगले 10-12 दिनों के बाद जब 28 तारीख आएगी तो एक बड़ा कार्यक्रम किया जाएगा। हालांकि देखिए, chirag paswan का मसला सिर्फ Hajipur का नहीं है, Patna का नहीं है, कहीं भी चिराग पहुंचते हैं तो वहां पर एक बड़ा जनसमूह जो है वो अपने आप जुट जाता है chirag paswan को देखने के लिए, सुनने के लिए। लेकिन उस दिन नजरें टिकेंगी, 27 November को नजरें टिकेंगी pashupati kumar paras के ऊपर, जब वह Hajipur में जनसभा करेंगे। और ये देखने वाली बात होगी कि कितनी बड़ी संख्या में वहां पर भीड़ जुट रही है। फिलहाल इस रिपोर्ट में इतना ही, बहुत बहुत शुक्रिया।